हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में हम बनाएंगे एनिमेटेड हीरो इमेज। तो हम स्टार्ट करते हैं। मैंने डेस्कटॉप पे एक हीरो इमेज नाम का फोल्डर बनाया है। उस फोल्डर के अंदर मैंने एक इमेज नाम का फोल्डर बनाया है। उसके अंदर मैंने एक वन नाम की इमेज रखी है और मैंने अपनी css फाइल रखी हुई है css फोल्डर के अंदर, और मैंने अपनी HTML file save कर ली है और मैंने यहाँ पे अपनी css फाइल को लिंक भी कर लिया है और मैंने टाइटल भी दे दिया है। तो हम स्टार्ट करते हैं। अब हम यहाँ पे एक डिव क्रिएट करेंगे और उस डिव को क्लास देंगे हीरो, और हम इस डिव के अंदर एक एच वन टैग लिखेंगे। उसके अंदर हम web dev क्रिएशंस लिख देते हैं और हम एक पैराग्राफ टैग यूज़ करेंगे। उसके अंदर हम ये अपना टाइटल कॉपी कर देते हैं। इसके बाद हम एक इमेज टैग लगाएंगे। इमेज हमारा इमेज फोल्डर के अंदर वन डॉट जे पी जी नाम से है। इसको सेव करके देखते हैं। हमारी इमेज शो हो रही है और हमारा हेडिंग और पैराग्राफ भी शो हो रहा है। अब हम एक यहाँ पे एक और डिव बनाएंगे, उसकी क्लास हम देंगे बार। तो अब हम स्टाइल करेंगे। मैंने यहाँ पे बॉडी को पहले से ही मार्जिन जीरो, पैडिंग ज़ीरो और फॉन्ट फैमिली ऑसवर्ल्ड दे दी है। तो अब हम यहाँ पे स्टाइलिंग स्टार्ट करेंगे। हम पहले हीरो को, हीरो क्लास को स्टाइल करेंगे। उसकी हम विड्थ हंड्रेड परसेंट सेट कर देते हैं और हाइट हम इसकी हंड्रेड वी एच सेट कर देते हैं, वर्टिकल हाइट। टेक्स्ट लाइन हम इसका सेंटर कर देते हैं। पोजीशन हम इसकी पोजीशन हम इसकी रिलेटिव जो हमारा ये डिव है, डिव हीरो, ये हमारा पेरेंट है और ये एच वन और पैराग्राफ टैग और ये इमेज टैग और ये वाला डिव टैग, ये सब इसके चाइल्ड है। तो जब हम हीरो डिव की पोजीशन रिलेटिव देंगे तो इन सब डिव्स की, इन सब चाइल्ड्स की पोजीशन हम एब्सोल्यूट देंगे, ताकि जो ये सारा कंटेंट है वो हमारा डिव क्लास हीरो के अंदर ही रहे। तो हम आगे करते हैं, हम इसकी ओवरफ्लो हिडन कर देते हैं। हम एच वन की स्टाइलिंग करेंगे, डॉट हीरो एच वन, पोजीशन हम इसकी एब्सोल्यूट कर देते हैं, टॉप हम इसका 200 पिक्सल्स, लेफ्ट हम इसका ज़ीरो कर देते हैं, राइट हम इसका ज़ीरो कर देते हैं, फॉन्ट साइज़ हम इसका ज़ीरो कर देते हैं, सिक्सटी पिक्सल कर देते हैं, सॉरी सिक्सटी पिक्सल। इसको सेव करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए यहाँ पे शो हो रहा है। अब हम यहाँ पे डॉट हीरो पैराग्राफ टैग की स्टाइलिंग करेंगे। हम यहाँ पे सेम प्रॉपर्टीज़ अप्लाई करेंगे, बट हम इसका टॉप चेंज कर देंगे। टॉप हम यहाँ पे 320 पिक्सल्स कर देते हैं और फॉन्ट साइज़ हम 20 पिक्सल कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये शो हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे ओवरफ्लो हिडन हटा देता हूँ तो हमारा स्क्रॉल बार शो करेगा, बट मैं नहीं चाहता ये स्क्रॉल बार शो और ये ओवरफ्लो हो रहा है, आप देख सकते हैं इमेज कहाँ तक जा रही है, इसलिए मैंने यहाँ पे ओवरफ्लो हिडन लगाया है। अब हमने जो बार डिव बनाया है उसकी स्टाइलिंग करेंगे। बार की विड्थ हम देंगे हंड्रेड परसेंट, हाइट इसकी 200 पिक्सल्स, बैकग्राउंड कलर हम इसका रेड देंगे, ओपेसिटी, ओपेसिटी मतलब ट्रांसपेरेंसी भी कितना ट्रांसपेरेंट हो वो कलर। ट्रांसपेरेंसी हम इसको फोर देंगे, ज़ीरो पॉइंट फोर। और हम यहाँ पे इसको सेंटर में करने के लिए transform translate minus fifty percent comma minus fifty percent, left हम इसका फिफ्टी परसेंट कर देते हैं, टॉप हम इसका फिफ्टी परसेंट कर देते हैं, पोजीशन एब्सोल्यूट। इसको सेव करके देखते हैं। एक अब हम इसके अंदर एनिमेशन ऐड करेंगे, बट हम एनिमेशन ऐड करने से पहले यहाँ पे एक z index property use करेंगे। जो हमारा हेडिंग है और पैराग्राफ है वो हमारा डिव बार के पीछे शो हो रहा है, बैकग्राउंड पे शो हो रहा है, तो हमें उस पर उसे फ्रंट एंड पे लाने के लिए z index property use करनी पड़ेगी। Z index, तो आइए यूज़ करते हैं। मैं आपको Z, Z index के बारे में बता देता हूँ। Z index हम तब यूज़ करते हैं जब हमने किसी एलिमेंट के ऊपर किसी अनदर HTML element को प्लेस करना हो, तब हम Z index property use करते हैं। तो आइए हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम पी टैग पे यूज़ करेंगे और एच वन पे यूज़ करेंगे। Z index, Z index यहाँ पे हम वन दे देंगे। इसको सेव करेंगे। ये देखिए अब ये इसके ऊपर शो हो रहा है। तो अब हम इसमें कुछ एनिमेशन ऐड करेंगे। एनिमेशन हम लगाएंगे अपने बार डिव पे और एच वन और पी टैग पे। तो हम यूज़ करते हैं अपनी एनिमेशन। एनिमेशन को यूज़ करने के लिए हमें की फ्रेम्स और एनिमेशन का कंसेप्ट यूज़ करना पड़ेगा।
तो हम पहले एनिमेशन लगा देते हैं कि हमने कौन से एलिमेंट्स पर एनिमेशन लगानी है। तो हम एनिमेशन लगाएंगे अपने एच वन पे और पी टैग पे। एनिमेशन, यहाँ पे हम एनिमेशन का नेम लिखेंगे। एनिमेशन हम यहाँ पे देते हैं स्केल इन, और एनिमेशन ड्यूरेशन हम कर देते हैं वन पॉइंट थ्री एस कर देते हैं यहाँ पे वन पॉइंट थ्री सेकेंड, और हम यहाँ पे ईज आउट कर देते हैं। हम यहाँ पे डॉट बार डिव पे भी एनिमेशन ऐड करेंगे। एनिमेशन, एनिमेशन का नेम हम यहाँ पे रोल आउट, रोल आउट यूज़ करते हैं। रोल आउट और ड्यूरेशन हम यहाँ पे इसकी कम रखेंगे वन पॉइंट टू सेकेंड। इसको भी हम ईज आउट कर देंगे। अब हमें एक की फ्रेम सेट करना पड़ेगा जो हमारी एनिमेशन की सेटिंग को होल्ड करेगा। तो आइए ये की फ्रेम डिफाइन करते हैं। At the rate key frames, at the rate key frames और हमारी एनिमेशन का नाम पहले हम स्केल इन वाले का नाम करेंगे, स्केल इन। अब हम सेट करेंगे कि हमारी एनिमेशन स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक कैसे वर्क करे। तो हम यहाँ पे ज़ीरो परसेंट, ज़ीरो परसेंट दे के हम यहाँ पे, अ, ट्रांसफॉर्म स्केल थ्री कॉमा थ्री और हम यहाँ पे ओपेसिटी कर देंगे ज़ीरो। इसको सेव करते हैं। अब हम इसको हंड्रेड परसेंट पे करेंगे। हंड्रेड परसेंट पे हम ट्रांसफॉर्म कर देंगे स्केल वन कॉमा वन और हम ओपेसिटी कर देंगे वन। अब मैं आपको ट्रांसफॉर्म स्केल के बारे में बताता हूँ। ट्रांसफॉर्म स्केल यूज़ करके हम किसी भी HTML एलिमेंट के साइज़ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं according to parameters given for width and height. जो थ्री मैंने पहले लिखा है ये विड्थ के लिए है और ये हाइट के लिए है। तो हम इसको ब्राउज़र में ओपन करके देखते हैं, इसको रिफ़्रेश करते हैं।
हमारी एनिमेशन परफॉर्म नहीं कर रही है। आइए देखते हैं क्या गलत हुआ है यहाँ पे। सॉरी, मेरी की फ्रेम्स के स्पेलिंग गलत हो गया है। यहाँ पे अब ये देखिए हमारी एनिमेशन परफॉर्म हो रही है। इसको रिफ़्रेश करते हैं। ये देखिए, अब हम बार डिव पर एनिमेशन लगाएंगे। मैंने यहाँ पे बार डिव के एनिमेशन प्रॉपर्टीज़ लगा दी है, बट हम एक की फ्रेम सेट करेंगे again. At the rate की फ्रेम सेट करेंगे अब हम, और हम इसमें भी ज़ीरो परसेंट से लेकर ज़ीरो परसेंट हम इसकी विड्थ देंगे ज़ीरो परसेंट और हंड्रेड परसेंट पे इसकी विड्थ कर देंगे हम हंड्रेड परसेंट। इसको सेव करते हैं। सॉरी, मैंने यहाँ पे एनिमेशन का नाम नहीं दिया। एनिमेशन का नाम हमारा रोल आउट था, रोल आउट। इसको सेव करते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी एनिमेशन परफॉर्म हो रही है। तो इस वीडियो में मैंने आपको यही बताना था। Thanks for watching our video. Please subscribe our channel.